मैं दॉक्टर अजेश शर्मा चेर्मेन इन मेंजिंग डियेक्टर आईक्यू सपर स्पेशल टी आई हॉस्पिटल्स आज आपको कुछ केट्रैट यानि सफेद मोतिया के बारे में कुछ जानकारी देना चाहता हूं दुनिया तरक्की पर है तरक्की चलती जा रही है होती जा रही है जो अब एक लेटेस्ट जो नई चीज जात हुई है जैसे आप नाम सुन रहे हैं लेजर इट इस ट्रू लेजर जिससे कंशु करें आप ऊपरेशन के मेजर हम चार से पांच मेजर स्टेप्स कर सकते हैं लेकिन क्या अच्छाए यह ेसके पर जबारे हैं opioidुप करने के लिए यह है कि एक तो यह true laser है robotic cataract surgery इसमें इनसान सिरफ calculation लिखता है और machine सारा काम करती जब machine को भी काम करेगी तो predictability बढ़ जाएगी और repeatability बढ़ जाएगी दोनों का मतलब जो चीज मुझे चाहिए वही चीज बनेगी अगर मुझे incision जो है 1.8 mm चाहिए तो 1.8 बनेगा अगर मुझे rexus 5 mm चाहिए 4.2 चाहिए तो उतना ही बनेगा और दूसरा safety यह जो machine latest machine जिससे हम काम करते हैं catalyst की machine है वो machine इतनी बढ़िया machine है कि उसके अंदर आप यह सारा काम इतनी safely कर सकते हैं कि आज तक touchwood हमारे पास कोई ऐसा एक incidence नहीं हुआ जिसके अंदर आख में एक भी कोई complication हुए निल complication यह मैं नहीं कह रहा हमारे जितने को लिए के सब काम करते हैं किसी के पास ऐसी कोई complication reported नहीं है कोई भी surgery cataract surgery इससे करी जा सकती है कोई भी आदमी इनसान इससे operation करा सकता है और उसके लिए safe रहेगा cost में थोड़ा सा फर्क है लेकिन मैं आप सब को सिर्व एक बात बोलता हूँ आप सारी जिंदगी काम करते हैं आप सारी जिंदगी अपने लिए कमाते हैं बच्चों के लिए कमाते हैं लेकिन अगर अपनी आख के लिए आप कुछ हजार extra लगा के अपनी आख में safety ले सकते हैं उससे आपको फाइदा हो सकता है तो क्यों आप यह ऐसा करें तो आप सब को कैटरेट के बारे में मैंने कुछ जानकारी दी आशा करता हूं इससे आपका कुछ फाइदा होगा तो जब भी अगली बार आप अपने यह आप तो प्लीज उनसे पूछे क्या वह फेमटो कैटरेक्स जरी उनके पास अविलिबल है और उसी जगहां पर सर्जिरी कोशिश करिए जहां पर यह मशीन हो तो जो यह फेमटो कैटरेक्ट सेजरी है इसमें कोई ब्लेड यूज नहीं होता तो इसलिए यह बहुत सेफ है प्रेडिक्टेबल है अगर आपकी कोई भी जानकारी के लिए कोई भी आपकी और क्वेरी हो तो आप जो नंबर हमने दिया गया है उस पे कॉल करें और बेज इसे बात करें जो काउंसलर है या जो डॉक्टर है वो आपको इसके बारे में और जान करेंगे लिए